आज के इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu google search history delete kaise kare. दोस्तों यहाँ पे अगर आप गूगल पे कुछ भी सर्च करते हैं तो फिर यहाँ पे आपका हिस्ट्री जो है सेव होते जाता है। अगर दोस्तों आप यहाँ पे गूगल ऐप से भी कुछ भी सर्च करते हैं तो भी यहाँ पे आपका हिस्ट्री सेव होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप ये सभी सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपके mobile phone में गूगल में जो भी सर्च होता है आप सभी सर्च हिस्ट्री को कैसे डिलीट कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में batane wala hu. हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल इन्फोट्यूब में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों गूगल का सर्च हिस्ट्री को डिलीट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ google search history कैसे देखा जाता है, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे डिलीट किया जाता है। तो यहाँ पे google search history खोलने के लिए डायरेक्टली आप ऊपर के साइड में जो आपका यहाँ पे सर्च बार होता है यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको google search history देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपके mobile phone में यहाँ से नहीं आ रहा है तो यहाँ पे गूगल का एक ऐप होता है, यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस पर भी आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप पहुँच जाइएगा। सो यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ऊपर के साइड में लोगो वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च हिस्ट्री का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आपके mobile phone में कुछ इस प्रकार से आता है और यहाँ पे अगर आपको खोलना है तो फिर यहाँ पे ऊपर के साइड में गूगल के लोगो पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे फिर से आपको जो है लोगो पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च हिस्ट्री का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे सर्च हिस्ट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा ऑटो डिलीट 18 मंथ्स। यहाँ पे जो है हमारा ऑन है, यानी कि 18 महीना के अंदर हम कुछ भी सर्च करते हैं तो वो डिलीट हो जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं 18 महीना तक आप जो है अपना हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप 3 महीना, 36 महीना, 18 महीना कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके mobile phone में ये ऑफ है और यहाँ पे जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे डिलीट नहीं होता है, या फिर दोस्तों आप अभी का जो है डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको नीचे के साइड में आना है, आपको यहाँ पे एक डिलीट का बटन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने काफ़ी सारा ऑप्शन आ जाएगा। पहला ऑप्शन है यहाँ पे आज का हिस्ट्री डिलीट करने का, यहाँ पे टुडे लिखा हुआ है। कस्टम रेंज पे क्लिक करके आप किस डेट से किस डेट का जो है हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है, अ, डिलीट ऑल टाइम, यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं तो दोस्तों सभी का सभी जो है google search history आपका डिलीट हो जाएगा। सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको भी यहाँ पे क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं आपसे पूछा जाएगा आप कौन-कौन सा हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं। पहला यहाँ पे ऑप्शन है इमेज सर्च और दूसरा यहाँ पे है गूगल सर्च। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे जो है सभी हिस्ट्री को डिलीट करना है तो यहाँ पे हम सभी पे टिक कर देंगे और यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं फिर से आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं और दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिलीशन कंप्लीट और यहाँ पे हमारा जो है टोटल सर्च हिस्ट्री यहाँ पे डिलीट हो गया। कुछ इस प्रकार से आप भी अपना जो है गूगल सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।